दोस्तों, रूस के बारे में हमेशा से ये पढ़ाय गया है कि दुनिया का सबसे बड़ा देश है लेकिन शायद ही कोई समझ पाता है कि रूस का असल साइस क्या है अगर आप मैप पर देखें तो आपको पता चाहिएगा कि रूस इतना बढ़ा है कि वो यॉरप से लेकर एशिया तक फैला हुआ है ना सिर्फ इसका बॉर्डर तुर्की के साथ है लेकिन चीन और नॉर्ट कोरिया के साथ भी है फिर नॉर्वे के साथ भी रूस का बॉर्डर है लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं था दूस्तों रूस कभी एक बहुती छोटा सा देश हुआ करता था लेकिन कुछ मजबूरियों के कारणों ने अपने देश को एक्सपैंड करना बढ़ा है और आज ये बड़ा सा देश आपके सामने खड़ा है तो कैसे किया रूस ने अपना वि अब दुनिया की सबसे च्छोटी कंट्री मुनैको को देखें तो क्लेरिया 2 स्कॉर क्लॉमी नदॉपर का कुल एरिया 5.5 लाग स्क्वाइर किलोमीटर दुनिया के तीसरे सबसे बड़े देश अमेरिका का साइज 80 लाग स्क्वाइर किलोमीटर है और दुनिया के दूसरे सबसे बड़े देश कैनिडा का साइज 90 लाग स्क्वाइर किलोमीटर है अब यहां पर रूस आता है जिसका साइज एक करोड़ सत्तर लाग स्क्वाइर किलोमीटर है यानि दुनिया के दूसरे सबसे बड़े देश से लगभग दुगरा रूस के बास दुनिया की हैबिटेवल एरिया का बारा दशमलब पाज प्रतिश्यत हिस्ता है जो बहुत ज्यादा है ध्यान रखिए का हमने करते हैं कि ऐसा हुआ कैसे आज से 1000 साल पहले रूस का साइस बहुत ही छोटा था और यहां स्लाव लोग रहते थे इनकी सिर्फ एक परिशानी थी कि यह एक तरफ से बहुत लंबे-लंबे खास के मैदान थे जहांसे इन पर कभी भी हमला हो सकता था और हमला हुआ भी मंगोल का मंगोल सामराजी जो दुनिया का सबसे बड़ा सामराजी था रूस पहुंच गया और यहां के लोगों पर राज करने लगा वात वक्त तक ऐसा ही चला लेकिन मुस्कोवी नाम के एक शहर में कुछ नया होने लगा था यहां पर जानवरों का फर बेचने के कारण लोग अ समय तक मंगोल सामराजी भी तुना फैल चुका था किसे कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा था और देखते ही देखते मुस्कोवी मंगोलों के चंगल से आजाद हो गया इस मुस्कोवी का ही नाम बाद में मुस्कोव हुआ जो आज रूस की राजधानी है अपनी जमीन वाप का काम कर सके इसलिए लोगों ने अपने सामराजी को और फैला आया और उन्हें पहाडियां मिली उरल की पहाडिया लेकिन इन पहाडियों पर खब्जा करने के बाद भी एक कोटा सा गैब बच जाता था जहां से रूस पर हमला किया जा सके तबी रूस पर इवान द लोग था और भी ज्यादा जानवर जिनका फर बीचा जा सकता था और रूस ने साइबेरिया को भी अपना हिस्ता बना लिया सोल भी शदात्दी आते आते धीरे धीरे रूस और भी जमीनों पर खब्जा करने लगा एक वक्त पर तो ये हालत भी हो गई कि राजा को पता ही होता था कि उसकी सेना का है और किस इलाके पर उसका कबजा कर रही है रूस उस वक्त तरह फैल गया कि आज पूरे रूस में एक टाइम जोन नहीं है रूस में 11 अलग अलग टाइम जोन से जिसका मतलब है कि रूस ने इतने बड़े हिस्से पर खब्जा किया हुआ है कि वो तक रूस में इसको लेकर कोई बड़ा विद्रो कैसे नहीं फूटा रूस के विस्तार की कहारी बाकी एमपायर से काफी अलग है ये ब्रिटिश एमपायर है डच एमपायर की तरह नहीं था जिसने अपने आर्थिक फायदों के लिए किसी देश पर पहले अमला किया फिर व रूस उनके समाज को रुकसान नहीं पहुंचाता था और वो लोग भी बाखी कबीलों से प्रोटेक्शन के लिए के एमपायर का इससा बनना चाहते थे आज रूस शौरासी टेरेटरीज में डिवाइड़ है जिन में से 22 गड़तंत या रिपब्लिक है यानि कि वो अपने आपको खुद ही मैनेज करती हैं वहां के ओफिशल लेंग्विज अलग है वहां अलग तरह के लोग रहते हैं और उन लोगों के लिए अलग खानून भी हैं सिर्फ अंतरराश्ट्री मामलों में ये रिपब्लिक्स रूस को अपनी जिम्मेदारी देते हैं वना इसके ले लीजे जो रूस के पूर में यहां कडाके की ठंड बढ़ती है और इस पूरे रिपब्लिक का साइस बेलजियम से बढ़ा है यहां पर स्लाव लोग नहीं रहते हैं यहां पर अलग संस्कृति की लोग रहते हैं जो दूसरी भाशा बोलते हैं सखा अपने हीरों के लिए बहुत मशूर है तुनिया के 25 प्रतिशत हीरे यहीं से निकाले जाते हैं इस रिपब्लिक की अपनी अलग राजधानी भी है वहीं दूसरी तरफ आप दागिस्तान गुदेगी जो रूस का हिस्सा है लेकिन यहां पर मौसम गर्मी रहता है यह इस्सा रूस की दूसरी आपको यहां के लोगों की पोशाकों से पता चल जाएगा कि यह वो रशियंस नहीं है जिनने देखने की हमें आदत है दागिस्तान में पिछले कुछ सालों से रेस्लिंग को लेकर काफी क्रेज बढ़ा है और यू एफसी फाइटर खभी भी दागिस्तान से ही है दागिस् सकते हैं जहां के लोग स्लाव नहीं बलकि मंगोल हैं वह यह मंगोल जिन्होंने कभी रूस पर अमला किया था और जो इतने बड़े रुश्यन एंपायर के लिए जिम्मेदार थे लेकिन फेर भी रूस का हिस्सा है यहां पर तुवान भाशा बोली जाती और इनके पास भी अपनी एक राज़दानी है तुल मिलाकर रूस ने एक ऐसा सामराज्य खड़ा किया है जिसे उन्होंने अपने साथ मिलाने के बज़ाए अपने साथ रखकर और ज्यादा उभारने का काम किया है और इसी वज़े से रूस को ज्यादा विद्रो नहीं शेनला पड़ा और ऐसे कई तरह के लोगों क्यों साथ मिलाकर भी रखा जा सकता है और देश भी चलाए जा सकता है अब यह वीडियो देखकर आप खुद ही सोचिए कि अगर इसी में आज की सोविय संग के देशों को मिला लिया जाता तो आज रूस का साइज और उसका समाज कितना बिन्न होता ह आपको आज का वीडियो कैसे लगा और क्या आपको रूस के बारे में कोई ऐसी बात पता है जो हम बताना भूल गए हम एक कॉमेंट्स में बता है साथ ही वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूले